Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज के video में हम factorization करना सीखेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस इक्वेशन को, अब यहाँ पर x के पहले कोई नंबर नहीं है तो हम क्या मानते हैं, वन मानते हैं। तो वन और ये वाले नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन ही आएगा। अब देखिए, अब आपको कोई दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है जिसे मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आए, ठीक है, मल्टी मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आना चाहिए और प्लस या माइनस करने पर प्लस एट आना चाहिए, ठीक है, प्लस या माइनस करने पर ये सेंटर वाला नंबर आना चाहिए। तो वो कौन सा दो नंबर है जिसे मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आएगा? सो फाइव इंटू थ्री होता है फिफ्टीन। अब अगर इसको हम प्लस करते हैं तो क्या एट आता है? तो फाइव प्लस थ्री होता है एट। तो आप देख सकते हो मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आया है और प्लस करने पर आया है एट, ओके, प्लस एट। तो अब यहाँ पर हम बीच में क्या लिख देंगे, five x plus three x. तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ, इसे आप रफ कर सकते हो, ठीक है, x square plus five x plus three x plus fifteen. Then next, अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर है ना, तो एक्स को दो बार लिख दो, x into x plus five into x, फिर plus three into x plus यहाँ पर फिफ्टीन है तो फिफ्टीन के फैक्टर क्या होते हैं, थ्री और फाइव, तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री इंटू फाइव। अब यहाँ पर देखिए इसमें से और इसमें से कॉमन क्या है, यहाँ पर भी x है, यहाँ पर भी x है, तो दोनों में x x है तो x को हम एक बार लिख देंगे। फिर उसके बाद बचा क्या, x plus five, so x plus five को ब्रैकेट में लिख देंगे, जो कॉमन था उसको हमने बाहर लिख दिया और बचे हुए को ब्रैकेट में लिख दिया। अब देखिए प्लस, अब इन दोनों में से कॉमन क्या है, देखिए थ्री इसमें भी है और थ्री इसमें भी है, तो इस थ्री को एक बार लिख देंगे। उसके बाद कुछ भी कॉमन नहीं है तो बचे हुए को ब्रैकेट में लिख दो x प्लस फाइव। अब यहाँ पर देखिए x plus five, x plus five, ठीक है, तो एक बार लिख देंगे x प्लस फाइव को। उसके बाद है x plus three, so x plus three.